मैं doctor Karamveer Singh, associate professor political science, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, आज हम B.A.PART 2ND का जो पेपर है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, Indian political system, second paper, इसमें जो हम अध्ययन करेंगे या चर्चा करेंगे, पिछली ऑनलाइन कक्षा में जो हमने उच्चतम न्यायालय के बारे में चर्चा की थी, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियाँ एवं क्षेत्राधिकार के संदर्भ में चर्चा करेंगे या इसका अध्ययन करेंगे। तो आप सभी को विदित होगा कि हमारे भारतीय सर्वोच्च न्यायालय को संविधान का अभिरक्षक कहा गया है, लोकतंत्र का प्रहरी तथा स्वतंत्रताओं का समर्थक भी कहा जाता है। अपने इन दायित्वों को निभाने के लिए जो अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को दिए गए हैं वो अन्य न्यायालयों की तुलना में अधिक हैं। इन अधिकारों और शक्तियों का विस्तृत रूप से हम अध्ययन करें, जैसा कि मैं बताऊं कि सर्वोच्च न्यायालय को विभिन्न प्रकार की शक्तियां मिली हुई हैं या उसके क्षेत्राधिकार हैं। जैसे नंबर एक कि प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। इस प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में
दर्द होता है, बहुत दर्द होता है, आत्मा।
वे मुकदमे आते हैं जो अन्य कहीं और न जाकर सीधे उच्चतम, उच्चतम न्यायालय में या सुप्रीम कोर्ट में ही जाते हैं। उन पर सर्वोच्च न्यायालय को प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है। ये विभिन्न प्रकार के मामले हैं, जैसे उदाहरण के रूप में हम चर्चा करें कि भारत सरकार और एक या एक से अधिक राज्यों के बीच जो विवाद होता है वो सीधा सुप्रीम कोर्ट में ही सुना जाता है, सुप्रीम कोर्ट में आता है। दूसरा, भारत सरकार और राज्य या एक से अधिक राज्य या एक और हों और दूसरे और एक या एक से अधिक राज्य हों। तीसरा, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद हों, ये सीधे Supreme Court में सुने जाते हैं। मौलिक अधिकारों की रक्षा का भार भी उच्चतम न्यायालय के साथ उच्च न्यायालयों को भी सौंपा गया है। अतः यह सर्वोच्च न्यायालय का समवर्ती प्रारंभिक क्षेत्राधिकार कहा जा सकता है या है। व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है कि वह पहले उच्च न्यायालय में जाए या सीधे सर्वोच्च न्यायालय के पास जाए। तो ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार एक प्रकार से कहे जा सकते हैं। भारत सरकार और एक राज्य से अधिक विवाद, अधिक राज्य के बीच विवाद हों या दो एक तरफ हों, अधिक एक तरफ हों, या दो से अधिक राज्यों के बीच जो विवाद होता है वो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार Supreme Court में आते हैं। दूसरा जो शक्ति या क्षेत्राधिकार है वो अपीलीय क्षेत्राधिकार है। अपीलीय क्षेत्राधिकार का तात्पर्य क्या होता है कि सर्वोच्च न्यायालय को उच्च न्यायालयों के फैसलों के विरुद्ध कई मामलों में अपील भी सुनने का अधिकार है। जैसे संवैधानिक मामले जो कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस होते हैं, वो यदि उच्च न्यायालय यह प्रमाण पत्र दे दे कि कोई मामला संविधान की व्याख्या से संबंधित है तो उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील दायर की जा सकती है। यदि उच्च न्यायालय ऐसा प्रमाण पत्र देने से मना कर दे तो सर्वोच्च न्यायालय स्वयं अपील की अनुमति दे सकता है। संविधान के अनुच्छेद 145 के अनुसार संविधान की व्याख्या से संबंधित मुकदमे पर विचार के लिए कम से कम पाँच न्यायाधीश होने चाहिए। दूसरा, सिविल केसेस यानी कि दीवानी मामले। इसमें कहा जा सकता है कि प्रारंभ में सर्वोच्च न्यायालय में वे ही दीवानी मुकदमे जाते थे जो उच्च न्यायालय द्वारा यह प्रमाणित कर दिए जाते थे कि मामला अपील के योग्य है तथा विवादास्पद संपत्ति का मूल्य कम से कम बीस हजार रुपये है। लेकिन बाद में ये राशि, ये धनराशि बढ़ाकर पचास हजार रुपये कर दी गई, जिसे 1970 में बढ़ाकर एक लाख कर दिया गया। परंतु 1972 में तीसवें संविधान संशोधन ने संपत्ति के मूल्य वाली शर्त हटा दी। अब उच्च न्यायालय द्वारा प्रमाणित कोई मामला जिसमें कानून की व्याख्या से संबंधित प्रश्न तथा सार्वजनिक महत्व का प्रश्न अंतर्निहित है तो ऐसे मामले की अपील भी सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। ये दीवानी मामले हुए। तीसरे फौजदारी मामले, क्रिमिनल केसेस कहा जा सकता है। इसमें क्या आता है कि फौजदारी के मामलों में सर्वोच्च न्यायालय में दो प्रकार से अपील की जा सकती है। पहली तो वे कि जिसमें उच्च न्यायालय के प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरे वे मामले जो उच्च न्यायालय के प्रमाण पत्र के बाद सर्वोच्च न्यायालय में आते हैं। फौजदारी विवादों में सर्वोच्च न्यायालय में निम्न या विभिन्न परिस्थितियों में अपील की जा सकती है। जैसे मैं आपको बताऊँ कि कोई मामला जिसमें उच्च न्यायालय ने जिला स्तर के न्यायालय द्वारा दिए गए रिहाई के आदेश को रद्द करके अभियुक्त अभियुक्त को मृत्युदंड दे दिया गया हो। दूसरा, ऐसा मामला जिसमें उच्च न्यायालय ने अधीनस्थ न्यायालय से मामला अपने पास विचारार्थ मंगवा लिया हो और अभियुक्त को मृत्युदंड दे दिया हो। अन्य मामलों में उच्च न्यायालयों द्वारा प्रमाणित मामले की सर्वोच्च न्यायालय में अपील के लिए प्रस्तुत किए जा सकते हैं। तो ये इस प्रकार के ऐसे जो मामले हैं वो भी उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। और एक होता है स्पेशल अपीलीज, अपील यानी कि विशेष अपील। इसमें क्या आता है कि संविधान का अनुच्छेद 136 सर्वोच्च न्यायालय को कुछ विशेष अधिकार प्रदान करता है, जिसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय देश के किसी भी न्यायालय के निर्णय अथवा आदेश के विरुद्ध विशेष रूप से अपील की अनुमति प्रदान कर सकता है। सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती, आप सभी को पता होगा। अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर के अनुसार किसी अदालत की कानूनी त्रुटि को सुधारने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के हस्तक्षेप की व्यवस्था की गई है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष, प्रधानमंत्री तथा संघ के अन्य पदाधिकारियों के चुनाव संबंधी विवादों पर निर्णय देने का अधिकार भी सर्वोच्च न्यायालय को ही है। आतंकवादियों पर मुकदमे चलाने के लिए स्थापित विशेष अदालतों के फैसलों के खिलाफ भी सर्वोच्च न्यायालय में ही अपील की जा सकती है। तो ये एक प्रकार से विशेष प्रकार की अपील जो होती है, ये भी सर्वोच्च न्यायालय ही सुनता है। आगे अपन जो सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आते हैं, जैसे सलाहकारी क्षेत्राधिकार, मौलिक अधिकारों का संरक्षक या अभिलेख न्यायालय, इसके अलावा कुछ अन्य न्यायालय, अन्य कार्य भी हैं, ये अपन नेक्स्ट जो ऑनलाइन कक्षा लेंगे उसमें इसकी चर्चा करेंगे। धन्यवाद।